So welcome to our YouTube channel. तो चलिए जी देखते हैं आज क्या खबरें हैं। सबसे पहली खबर, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी पंजाब में गए हुए थे मीटिंग करने, रैली करनी थी। तो उसमें क्या हुआ, वहाँ पर उनकी गाड़ी को 20 मिनट रुकना पड़ा। अब इसमें ऐसा क्या हो गया कि अगर उन-, उनकी गाड़ी को रुकना पड़ गया। आम लोग पे हमारी भी तो गाड़ियाँ रुक जाती है, लेकिन नहीं, देखिए जो प्रधानमंत्री है पहले उसकी सुरक्षा समझते हैं। उनकी सुरक्षा कौन करता है? SPG, specialprotectiongroup, SPG. अब ये एसपीजी शुरू कब हुए थे, यानी प्रधानमंत्री को प्रोटेक्शन कब से देनी शुरू की थी एसपीजीज ने? क्या हुआ था, 1985 में इंदिरा गांधी की हत्या हो गई थी और फिर 1991 में उनके बेटे की हत्या हो गई थी, राजीव गांधी की। तो लगभग उस समय पर प्रधानमंत्री की अगर हत्या होती है देश में, तो अगर देखा जाए तो पावर के हिसाब से प्रधानमंत्री बहुत ऊपर होता है। अगर उसी व्यक्ति की हत्या हो जाती है, वही सुरक्षित नहीं है, तो देश का आम नागरिक तो क्या सुरक्षित है। तो फिर क्या हुआ, 1985 में जब इंदिरा गांधी की हत्या हुई तब डिसाइड किया गया कि एक स्पेशल फोर्स बनाई जाएगी जो सिर्फ प्रधानमंत्री की फैमिली, प्रधानमंत्री को प्रोटेक्शन देगी, यानी प्रधानमंत्री की फैमिली, क्लोज रिलेटिव्स और प्रधानमंत्री को प्रोटेक्शन देगी। और उसका नाम क्या रखा गया, एसपीजी, specialprotectiongroup. अब स्पेशलprotectiongroup काम कैसे करता है, सबसे पहली बात ये देखते हैं कि स्पेशलprotectiongroup में मेंबर कौन होते हैं। देखिए, भारत की होम मिनिस्ट्री है, अमित शाह जिसके हेड है। तो होम मिनिस्ट्री के अंदर कुछ फोर्सेज आती है जिनको कहते हैं central arm police forces. Channel के ऊपर इसके ऊपर एक वीडियो है, मैं उसका लिंक डाल दूंगा, आप वो देख सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा। तो सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्सेज है, जैसे बीएसएफ हो गई, आईटीबीपी हो गई, सीआईएसएफ हो गई, ठीक है। ये क्या है, सारी सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्सेस। तो इन पुलिस फोर्सेस में से जो कि होम मिनिस्ट्री के अंडर काम करती है, इन पुलिस फोर्सेस में से सबसे टॉप मोस्ट व्यक्तियों को छांटा जाता है और उनको कहाँ रखा जाता है, एसपीजी के अंदर। यानी जो स्पेशलprotectiongroup है, जो प्रधानमंत्री को प्रोटेक्शन दे रहे हैं, वो इन 7 सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्सेस के अंदर से आते हैं। समझ गए? यानी जो बेस्ट होते होंगे बीएसएफ के अंदर, आईटीबीपी के अंदर, सीआईएसएफ के अंदर, तो उनको उठा लेते हैं और उनको कहाँ रख देते हैं, your SPG, specialprotectiongroup, जो प्रधानमंत्री की सुरक्षा में लगी हुई है। फिर क्या होता है, जो एसपीजी है वो किसकी डायरेक्शन पे काम करेगी हमेशा, होम मिनिस्ट्री। क्योंकि होम मिनिस्ट्री का क्या काम है, देश की आंतरिक सुरक्षा को देखना। अब आंतरिक सुरक्षा में सबसे इंपॉर्टेंट किसकी सुरक्षा रहेगी, प्रधानमंत्री की रहेगी। तो प्रधानमंत्री कहाँ कहाँ जाएंगे, किस रास्ते से गुजरेंगे, कौन डिसाइड करेगा, ये एसपीजी डिसाइड करेगा। और ये कहाँ लिखा हुआ है कि किस तरीके से रास्ता डिसाइड होगा, कहाँ कहाँ जाना है, ये किस बुक में लिखा होता है, उसको कहते हैं ब्लू बुक। तो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर की एक ब्लू बुक होती है जिसमें सारा रूट लिखा होता है कि प्रधानमंत्री किस रास्ते से गुजरेंगे, किस समय पर हवाई जहाज में बैठेंगे, कहाँ कहाँ से गुजरेंगे। तो एक्चुअली क्या हुआ, भटिंडा में मौसम थोड़ा ख़राब था, तो इसके, इसको देखते हुए क्या करा गया कि भाई बाय रोड प्रधानमंत्री को भेज देते हैं कहाँ पर, पंजाब के किसी और ज़िले में, ठीक है, जहाँ पर उन्हें जाना था भटिंडा से। तो जैसे वो भटिंडा से चलते हैं आगे जाकर क्या होता है, देखते क्या है कि लोग वहाँ पर थोड़ा आंदोलन कर रहे हैं, कहा जाता है वो किसान है, किसान आंदोलन कर रहे हैं। लेकिन यहाँ सबसे बड़ी बात जानने की क्या है आम जनता को कि कभी भी ये डिस्क्लोज नहीं होता कि प्रधानमंत्री का रूट कौन सा है। <clears throat> अब देखो, पंजाब के अंदर सीएम है कौन, चन्नी, और वो कौन सी पार्टी से है, कांग्रेस से। अब लगभग जो पंजाब की पुलिस है, जो पं-, अब अपनी स्टेट की पुलिस होती है, वो किसके अंडर काम करती है, वो मुख्यमंत्री के अंडर काम करती है। यानी कांग्रेस का जो मुख्यमंत्री है उसके अंडर काम कौन कर रही है, स्टेट पुलिस। तो क्या होता है, जो ये प्रधानमंत्री की सुरक्षा में कौन लगे हुए हैं, एसपीजी। तो एसपीजी और स्टेट पुलिस आपस में मिल, तालमेल करके सुरक्षा किसकी करते हैं, प्रधानमंत्री की। एसपीजी तो हमेशा रहेगी प्रधानमंत्री के साथ, लेकिन जैसे ही पंजाब के अंदर एंटर किया तो पंजाब पुलिस देखती है कि रास्ते क्लियर होने चाहिए, अगर रास्ते साफ है तो गाड़ी आराम से चली जाएगी। तो यहाँ पर काम किसका था, पंजाब पुलिस का था, क्योंकि एक स्टेट के अंदर अगर लॉ एंड ऑर्डर देखा जाए, स्टेट के अंदर देखा जाए तो वो स्टेट पुलिस करती है, और पुलिस हमेशा किसके अंडर होती है, प्रधान, ये जो मुख्यमंत्री स्टेट के अंदर काम करती है पुलिस, ये याद रखना। तो यहाँ पर काम क्या था कि पंजाब पुलिस ऐसा करे कि एक अच्छा रास्ता प्रोवाइड करे किसको, प्रधानमंत्री के काफिले को, जिसको कौन प्रोटेक्शन दे रहा था, SPG, your specialprotectiongroup. तो ये जो आपको दिख रहे हैं ये कौन है, एसपीजी के बंदे हैं, यहाँ पर प्रधानमंत्री गाड़ी में बैठे हैं। तो एसपीजी की सुरक्षा तो थी यहाँ पर सही, यानी वो सुरक्षा अच्छी दे रही थी, लेकिन कमी किसकी रही यहाँ पर, पंजाब के मुख्यमंत्री की कमी रही है मेरे हिसाब से, क्योंकि ये किसी आम जनता को पता नहीं लग सकता कि भाई प्रधानमंत्री कहाँ से गुजर रहे हैं जब तक कोई इंफॉर्मेशन लीक ना हो। तो कहीं ना कहीं या तो पुलिस के थ्रू या पंजाब सीएम के थ्रू कहीं ना कहीं से इंफॉर्मेशन लीक हुई कि प्रधानमंत्री मोदी इस काफिले से गुजरेंगे, और वहीं पे लोगों ने क्या कर दिया, रोक दिया। अब ऐसे में ऐसा भी हो सकता था कि भाई उन पे अटैक हो जाए, ये कोई बड़ी बात नहीं है कि प्रधानमंत्री के ऊपर अटैक हो जाए। जैसे 1985 और 1991 इंदिरा गांधी और राजीव गांधी इनकी हत्या हुई थी, तो ऐसा हो सकता था, तो हो सकता है ये बड़ा हादसा टल गया, ऐसा हो सकता था, हो सकता मतलब प्रोबेबिलिटी थी, it is not surety. But हाँ, कहीं ना कहीं देखा जाए इस सिक्योरिटी में, प्रधानमंत्री की सिक्योरिटी में एक बहुत बड़ी गलत, गलती हुई है, और इसी वजह से जो होम मिनिस्ट्री है यानी अमित शाह सेंटर में, जिसके अंदर कौन काम करिए, एसपीजी, एसपीजी ने सुरक्षा ठीक दी, लेकिन गलती किसकी रही, स्टेट पुलिस की। तो इसलिए होम मिनिस्टर ने जवाब मांगा है मुख्यमंत्री से कि ऐसा क्यों हुआ। तो I hope आप समझ गए होंगे यहाँ पर क्या-क्या टर्म्स थी कि स्टेट के अंदर अगर सुरक्षा प्रोवाइड कर रहा है वो कौन है, स्टेट पुलिस, जो कि मुख्यमंत्री के अंडर काम करती है, और वैसे प्रधानमंत्री के साथ हमेशा कौन रहते हैं, एसपीजी, specialprotectiongroup. और स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप में कहाँ से मेंबर आते हैं, सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्सेज, उसका लिंक मैं डाल दूंगा। अगली न्यूज़ क्या है हमारे पास, ये कल मैंने आपको बताया था, इस तरफ आई हुई है कि 8 लाख की जो इनकम कैप है इकोनॉमिक वीकर सेक्शन, वो अप्रूव एक किस्म से गवर्नमेंट ने कह दिया कि जल्दी से जल्दी इसको अप्रूवल दिया जाए, क्योंकि क्या था, नीट की जो काउंसलिंग थी वो लगभग नवंबर में रोक दी गई थी, क्योंकि कुछ लोग खिलाफ हो गए थे कि भाई जो ये 8 लाख आपने एक लिमिट रखी है रिजर्वेशन के लिए इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए, तो ये लिमिट आपने क्या सोच के रखी है, ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने पूछा था। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कहा है कि ये बिल्कुल सही है, आप एक बार काउंसलिंग होने दें नीट की। तो यही इसमें लिखा गया है कि गवर्नमेंट अर्ज कर रही है किससे, यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट से। अब गवर्नमेंट ऐसे थोड़ा मोदी जाएगा कोर्ट में और वो बोलेगा जाके कि भाई इस, इस भर्ती को चलाओ या फिर यहाँ पर एडमिशन कराओ। यहाँ गवर्नमेंट को कौन रिप्रेजेंट करता है, सोलिसिटर जनरल। देखिए भारत में एक टर्म आती है अटॉर्नी जनरल, तो अटॉर्नी जनरल होता है आर्टिकल 76। तो अगर भारत के संविधान को, कॉन्स्टिट्यूशन को देखोगे तो उसमें आर्टिकल 76 है, और आर्टिकल 76 में किसका जिक्र होता है, अटॉर्नी जनरल। अटॉर्नी जनरल एक किस्म से देखा जाए सरकारी वकील होता है, यानी अगर मोदी सरकार को कोई रिप्रेजेंट कर रहा है तो वो कौन कर रहा है, भारत का अटॉर्नी जनरल। अब उस अटॉर्नी जनरल के सहायक होते हैं और उनको कहते हैं सोलिसिटर जनरल। तो जो कोर्ट में यहाँ पर पेश हुए हैं उसका नाम क्या है, तुषार मेहता। तो तुषार मेहता आज के टाइम पे कौन है, सोलिसिटर जनरल है, यानी अटॉर्नी जनरल का सहायक है कौन, सोलिसिटर जनरल। और अटॉर्नी जनरल का उल्लेख कहाँ पर है, आर्टिकल नंबर 76 में। तो आप यहाँ से सीख सकते हो कि सरकार की तरफ से रिप्रेजेंटेशन कोर्ट में कौन करने गया, सोलिसिटर जनरल। अटॉर्नी जनरल कभी-कभी जाता है जब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट काम आ जाए, वरना सोलिसिटर जनरल जाता रहता है। आपको हमेशा तुषार मेहता का नाम देखने को मिलेगा। अगली बात, अटॉर्नी जनरल एक ऐसा व्यक्ति होता है जिसको पार्लियामेंट के किसी भी हाउस में बैठने की परमिशन होती है, यानी वो लोकसभा में भी राज्यसभा में भी कहीं पर भी बैठ के सारी बातचीत सुन सकता है। कौन, अटॉर्नी जनरल। और ऐसे ही वो किसी भी कोर्ट की प्रोसीडिंग में भी भाग ले सकता है। भारत की कोई भी कोर्ट हो, हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, कोई भी कोर्ट, वहां पर जाके अटॉर्नी जनरल बैठ के सब कुछ सुन सकता है। He has the freedom to do so. ठीक है, तो ये था यहाँ से। अब तीसरी जो न्यूज़ आ रही है वो इधर से है, और यहाँ पर जिक्र है चिलिका लेक। अब चिलिका लेक के बारे में जाने, सबसे पहले आपको एक बात बता दूं, ये नमक का, नमक का, हम्म, तालाब है देखा जाए तो, लेक कह दिया मैंने, चिलिका लेक। अब यहाँ पर क्या हो रहा है, बहुत सारे पक्षी आ रहे हैं, लगभग साढ़े दस लाख पक्षी आए किधर से, नॉर्थ ऑफ इंडिया से उड़ के, यानी जैसे ऊपर क्या लाई करता है भारत के, रसिया, ठीक है, रसिया के उधर से ठंडी वाली जगह से उड़ के पक्षी कहाँ आते हैं, उड़ीसा में। अब देखा जाए अगर आमतौर पे देखें आप, आप लोग, तो क्या पक्षियों के पास कोई रेडार है कि उनको पता लगे कि भारत में चिलिका लेक पे जाना है, कहाँ पे, ओडिशा में? तो कुछ चीज़ें हैं जिन, जिनको इंसान भी नहीं जान पाया कि इन पक्षियों के अंदर ऐसी कौन सी क्षमता है कि ये इतने हज़ारों किलोमीटर से यहाँ पहुँच जाते हैं। अभी चिलिका लेक पहली बात कहाँ पे है, ओडिशा में है।
और यहाँ पर पक्षी क्यों आते हैं? क्योंकि यहाँ पर बहुत ज़्यादा तादाद में मछलियाँ मिलेगी इनको अच्छी, क्योंकि वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा मछलियाँ होती है। इस इलाके में मडी इलाका है थोड़ा, तो उनको पसंद है। तो लगभग साढ़े दस लाख पक्षी आ रहे हैं, एक सौ छः प्रजातियाँ। अब हमें मेन क्या बात सीखनी है यहाँ से, जो चिलिका लेक है भारत के किस साइड लाई करता है? बे ऑफ बंगाल। अगर आपने भारत का मैप देखा हो उसमें ओडिशा देखना आप, और वहाँ पर क्या है? चिलिका लेक। अब इसको एक लगून कहते हैं। अब समझो लगून क्या है। देखो लेक क्या है, अगर तालाब, अगर आपने गांव में रहते हो या फिर शहर में रहते हो, आपने देखा होगा तालाब क्या है, हर तरफ से ऐसे बंद, एक तालाब है, पानी भरा हुआ है, उसको तालाब कह दोगे आप। लेकिन लगून क्या होते हैं, एक पानी का सोर्स जो एक बहुत बड़े पानी के सोर्स से जुड़ा हो, यानी ये अगर इधर से ऐसे है, इतना तो भरा हुआ है, और इधर ये बहुत बड़ा सागर है। जैसे अगर भारत का इलाका देखो आप, भारत के ओडिशा की कोस्ट के पास क्या लगता है इधर, बे ऑफ बंगाल, तो ये कहीं यहाँ ओडिशा के किनारे पे है, बिल्कुल कोस्टल लेक है, और ये थोड़ा सा तो है अंदर इंडिया के इनसाइड, और इस साइड क्या लाई करता है, बे ऑफ बंगाल, तो ये पूरे बे ऑफ बंगाल से जुड़ा हुआ है। तो ऐसी जगह को कहते हैं लगून। तो ये भारत का सबसे बड़ा लगून है और वर्ल्ड का नंबर टू सबसे बड़ा लगून है, और साथ के साथ ये भारत का सबसे बड़ा सोल्ट वाटर लेक है। तो क्वेश्चन ये आ सकता है where is the location of Chilika lake, तो ऑप्शन में अगर ओडिशा, छत्तीसगढ़ ऐसे आ रहा हो, अगर आपको पता हो तो ओडिशा में क्या है, चिलिका लेक। अब एक क्वेश्चन आपके लिए, भारत का सबसे बड़ा मीठे पानी का तालाब, मैं बता रहा हूं केरला स्टेट में है, लेकिन आपका काम है ये ढूंढना नेट पे जाके कि वो उस लेक का नाम क्या है, क्योंकि तभी मुझे पता लगेगा आप काम कर रहे हो या नहीं कर रहे हो। और कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें उस लेक का नाम। सो इंडिया का सबसे बड़ा फ्रेश वाटर लेक आप बताओगे मुझे। तो यहाँ से ये चीज़ निकालने की कोशिश की हमने, और देखा जाए तो सेंसस किया जाता है इन पक्षियों का, अब काउंट भी तो करना होता है, तो साढ़े दस लाख सेंसस किया गया, प्रॉपर इनकी संख्या गिनी गई, पूरे, अ, जो चिलिका लेक है उसको इलाकों में बांटा गया और वहाँ पर सर्वे किया गया, लगभग सौ डेढ़ सौ बंदों ने मिलकर सर्वे किया, तब बताया इतने पक्षी आ चुके हैं। ये हुई बात यहाँ तक। अब कुछ और बातें करते हैं, जैसे कि अभी बजट सेशन आने वाला है लगभग फरवरी में, ठीक है। तो जो सेशन है पार्लियामेंट के वो तीन होते हैं, बजट, मानसून और विंटर, ठीक है। तीन सेशन होते हैं, यानी तीन बार पार्लियामेंट को बुलाया जाता है, बिठाया जाता है और अलग-अलग काम किए जाते हैं। जैसे बजट सेशन में बजट पेश किया जाता है, किया जाता है। पहला सेशन कौन सा है? बजट सेशन, लगभग फरवरी में शुरू होगा। तो कौन बुलाता है सेशन? प्रेसिडेंट बुलाता है, आर्टिकल नंबर 85। तो who calls the session of parliament? President. President कहेगा कि हाँ भाई लोकसभा आ जाओ, राज्यसभा आ जाओ, और फिर क्या होगी, पार्लियामेंट शुरू हो जाएगी। अब मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि बजट सेशन में क्या पेश होता है, ये बताया जाता है कि सरकार बजट सेशन में क्या बताया जाएगा, सरकार पैसा कहाँ से इकट्ठा करेगी और पैसा कहाँ पर खर्च करेगी। ठीक है, जैसे सरकार पैसा कहाँ से इकट्ठा करेगी, जीएसटी से, लोगों की इनकम पे टैक्स लगा के, इनकम टैक्स, कंपनीज के ऊपर कॉर्पोरेट टैक्स लगा के, ठीक है, या फिर सरकार ने किसी और देश को लोन दिया हो तो उस लोन पे पैसा आएगा, तो सरकार यहाँ से पैसा इकट्ठा करेगी। फिर सरकार खर्चा कहाँ करेगी, यानी जैसे कोई पुल बनाना है, सड़कें बनानी है, ठीक है, कोई इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट बनाना है बहुत बड़ा, कोई बहुत बड़ा गोदाम खोल रहा है, ये सारी चीज़ों में सरकार का खर्चा होगा। या फिर राशन बांटना है लोगों में, नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के अकॉर्डिंग 2013 के, जो ये राशन शॉप आपको दिखती है, ये नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट 2013 के अकॉर्डिंग है, यहाँ पर राशन बांटे जाते हैं राशन कार्ड दिखा के। तो सरकार ये देखेगी कि बजट के अंदर इस साल के अंदर कहाँ से पैसा आएगा और कहाँ पैसा जाएगा। अब ये जो सारा पैसा आके रखा जाता है, ये कहाँ पर रखा जाता है? जैसे हमारे अकाउंट होते हैं, भाई मेरा एसबीआई में अकाउंट है, पंजाब नेशनल बैंक में अकाउंट है, केनरा बैंक में अकाउंट है, हम कह देते हैं और इस वाले अकाउंट में पैसे भेज देना। तो ऐसी सरकार के तीन अकाउंट है। पहला अकाउंट जिसमें सारा पैसा आता है और सारा पैसा जाता है, उसको कहते हैं कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया। मैंने यूट्यूब पे बहुत बार देखा, कहीं पर आपको क्लियरिटी नहीं मिलेगी कौन से फंड होते हैं, क्या क्या होता है। कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया क्या होता है? कंसोलिडेटेड यानी कंसोलिडेट यानी एक जगह रख देना, तो सारा जितना पैसा इकट्ठा करा वो एक जगह डाला जाता है, उसको कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया कहते हैं। ठीक है, टैक्सेस से, जीएसटी से सारा पैसा रख दिया। अब एक बात समझे, इस कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया में से जब भी पैसा निकालना पड़ेगा तो पार्लियामेंट की अनुमति लेनी पड़ेगी, यानी राज्यसभा लोकसभा दोनों से पूछना पड़ेगा। तो पहला तो हो गया ये फंड, ये है आर्टिकल 266 के पार्ट 1। तो आप लिख सकते हो अपने आप, मैं कोई आपको पेज नहीं दिखा रहा, कुछ नहीं, बस आपको समझा रहा हूं कि आर्टिकल 266 सब पार्ट 1 ब्रैकेट में 1, सो इसमें क्या लिखा गया है कि कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया होता है जिसमें सारा पैसा आता है और सा-, सारा पैसा जाता है। क्लियर इतनी बात। और इसमें से पैसा निकालने के लिए, एक भी पैसा निकालने के लिए सरकार को, यानी अगर मोदी सरकार चाहती है कि इस पैसे में से मनरेगा के लिए 100 करोड़ देने हैं, तो उसे क्या करवाना पड़ेगा? पहले लोकसभा से पारित करवाना पड़ेगा, राज्यसभा से पारित करवाना पड़ेगा, प्रेसिडेंट के साइन करवाने पड़ेंगे, फिर इस कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया में से पैसा निकल के जाएगा बाहर मनरेगा योजना के लिए या किसी भी योजना के लिए। जैसे राशन कार्ड में अगर राशन बांटना है तो थोड़ा और पैसा चाहिए, या कोई भी प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना, कोई भी योजना में पैसा जाना है तो ऐसे जाएगा। अगली बात, जो पैसा इस कंसोलिडेटेड फंड में नहीं रखा और सरकार चाहती है कि बिना पार्लियामेंट की अनुमति के, यानी हमें लोकसभा और राज्यसभा से पास ना करवाना पड़े, तो सरकार ने एक और फंड बना रखा है जिसका नाम क्या है? पब्लिक अकाउंट ऑफ इंडिया। तो पहला हुआ कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया, जिसमें से एक भी पैसा निकालने के लिए पार्लियामेंट की अनुमति चाहिए। दूसरा हो गया क्या? पब्लिक अकाउंट ऑफ इंडिया, इसमें भी पब्लिक का पैसा ही है, लेकिन वो पैसे को निकालने के लिए मोदी सरकार को कोई लोकसभा या राज्यसभा में पूछना नहीं पड़ेगा, सीधा अकाउंट से पैसा निकाल लेंगे। ठीक है, अब ये दो हो गए अकाउंट। ये था 266 के पार्ट वन, ये था 266 के पार्ट टू, सब पार्ट टू यानी ब्रैकेट में टू। तो ये आर्टिकल दो कवर करा दिया मैंने। अब जो तीसरा फंड है ये है थोड़ा इंपॉर्टेंट। अब क्यों? देखो ये तो सारा जो दो फंड यूज हो रहे हैं वो स्कीम्स पे लगेंगे या फिर कोई बड़ा प्रोजेक्ट है उसके लिए करेंगे, लेकिन जो तीसरा है उसका नाम है contingency fund of India. So this was consolidated fund of India, this was public account of India और this is contingency fund of India. अब कंटीजेंसी क्या है? ये फंड प्रेसिडेंट के अंडर होता है, contingency fund of India president के अंदर होता है। यानी अगर देश में एकदम से कोई आपदा आ गई, फॉर एग्जाम्पल कहीं पर बहुत ज़्यादा तेज आपदा आ गया, बहुत ज़्यादा पानी आ गया, बाढ़ से बहुत सा, सारा इलाका बह गया, और प्रेसिडेंट चाहते एकदम से अपनी तरफ से पैसा लगा दे, यानी प्रेसिडेंट के ऊपर भी तो पावर होती है, तो प्रेसिडेंट के पास एक फंड है जिसको कहते हैं contingency of fund of India, जिसमें लगभग 500 करोड़ रुपए है। तो उस कंटीजेंसी फंड ऑफ इंडिया को प्रेसिडेंट अपनी इच्छा से कहीं भी यूज कर सकता है। तो ये भी क्या है, एक सरकारी अकाउंट है। तो यहाँ से मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि जैसे ही बजट आएगा अब, तो बजट जब आएगा उसमें डिसाइड होगा कि कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया में से कितना पैसा निकालना है, कितना इसमें डलेगा आके, फिर पब्लिक अकाउंट में कितना पैसा डालना है, कितना निकलेगा। और जो ये कंटीजेंसी फंड ऑफ इंडिया है इसमें 500 करोड़ रुपए रख दिए जाते हैं और प्रेसिडेंट जब भी अपनी इच्छा से निकालना चाहे निकाल सकता है। क्लियर इतनी बातें? तो मैंने आपको बताने की अ, सोची कि भाई ये तीन आपको फंड बताऊं, जैसे हमारे पास एस बी आई, केनरा और अलग-अलग बैंक के अकाउंट, ऐसे सरकार के पास तीन अकाउंट हैं। पहला अकाउंट ये सोच लो आप, जैसे आपके परिवार में चार मेंबर हैं, ठीक है, और आपने इस अकाउंट में पैसा रख रखा है, तो आपको चारों के सिग्नेचर अगर चाहिए इसमें से निकलवाने के लिए, तो ये हो गया कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया, यानी बहुत सारे लोगों की अनुमति चाहिएगी। अब दूसरा ये अकाउंट आपका पर्सनल है, आप जब मर्जी इसमें से पैसा निकलवा लो, आपको परिवार से पूछना ही नहीं, तो इसको क्या कहोगे आप, पब्लिक अकाउंट ऑफ इंडिया। और तीसरा, तीसरा अकाउंट ऐसा है जो आपने बस एक रख रखा है कि भाई जब कोई आपदा आएगी तभी इसमें से पैसा निकाल लूंगा, ये कौन सा हो गया आपका कंटीजेंसी फंड ऑफ इंडिया। तो consolidated, public and contingency. So मैंने ट्राई किया आपको बहुत अच्छे तरीके से एग्जाम्पल के साथ इसको बताऊं, और इसको अपने दिमाग में बिठा लीजिए क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। So I hope you like it, और अपने दोस्तों को जरूर शेयर कर दिया करो और कमेंट जरूर किया करो। Thank you.